theeconomictimes ने बहुत अच्छी न्यूज दिया है। ये न्यूज क्या है कि IGST on ocean freight likely to be scrap. बहुत गुड न्यूज है, हैप्पी न्यूज है और जो इंपोर्टर है उनके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो और न्यूज है। यहाँ पे एक समरी में आपको बता दूं कि यह जो पेपर में आप न्यूज देख रहे हो, यह न्यूज है मोहित मिनरल के केस से रिलेटेड। मोहित मिनरल केस में क्या हुआ था, गुजरात हाईकोर्ट ने ऑर्डर पास किया कि भैया IGST विद इंटरेस्ट आप रिटर्न कर दो, बट डिपार्टमेंट ने क्या किया, गुजरात हाईकोर्ट के ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में जब चैलेंज कर दिया गया तो सुप्रीम कोर्ट ने भी गुजरात हाई कोर्ट का जो ऑर्डर था उसे ही कंटिन्यू रखा, और जब सुप्रीम कोर्ट कंटिन्यू रख ले तो फिर जीएसटी काउंसिल को तो सोचना ही पड़ेगा, क्योंकि हिंदुस्तान का सबसे बड़ी सरकार जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है, संविधान जो है वो एक पुस्तक है, किताब है, और उसमें जो कानून है, जो लॉ है, वो सुप्रीम कोर्ट के थ्रू दायरे में लाया जाता है भारत में, और सुप्रीम कोर्ट ही इंडिया में सरकार से भी ऊपर है। वही वो जो कह दिया वो तो करना ही पड़ेगा, जैसा कि आप लोग भी सुनते होंगे। वह क्या कि the government is considering scrapping IGST on ocean freight and a proposal is likely to be taken up by the GST Council next month. Next month में जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होने वाली है। इसमें ये प्रपोजल पास किया जा सकता है कि ocean freight पे जीएसटी जो है IGST वो स्क्रैप कर दिया जाए, हटा दिया जाए। और क्यों? क्योंकि ये एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया, जो कि अभी मैं एक समराइज आपको स्टोरी बताया क्या था, ये देखिए। People familiar with the deliberations told ET that the legal review post the Mohit Mineral case verdict is over and a proposal to remove the tax would be taken to the council. Both the law ministry and law committee, law committee और लॉ मंत्रालय जो मिनिस्ट्री है of the GST council is of the view that the IGST on ocean freight must be scrapped as per the Supreme Court verdict, an official quoted above said. एक ऑफिसर ने ये चीज कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जो निर्णय है उस निर्णय के अनुसार जो IGST ocean freight पे है उसको जरूरी है हटाना, और इसका रिव्यू कर लिया गया है लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा और लॉ कमेटी के द्वारा।
The official added that this would be part of the GST Council agenda for the upcoming meeting. Officer ने कहा कि अगली जो मीटिंग आने वाली है जीएसटी काउंसिल की, उसका ये एजेंडा हो सकता है, एक पार्ट हो सकता है ये matter. The proposal is ready and it will be discussed at the next GST Council meeting as the decision to levy IGST was taken by the council, another senior official confirmed. Next जो इंपॉर्टेंट चीज है वो यहाँ से समझिएगा कि इन्होंने सर्कुलर वगैरह तो बना लिया है और ये इंपॉर्टेंट चीज इसलिए भी है कि अब यहाँ पे जो रिफंड आप लोग है आराम से क्लेम करिएगा और ये जो केस था वो भी हजार करोड़ रुपए का रिफंड का ही था जो कि फंसा हुआ था। तो अगला जो जीएसटी काउंसिल का मीटिंग है वो मदुरई में होने वाला है और वहां पे ये बेनिफिट आपको मिलेगा। The importers must get their due after the Supreme Court order. There is still no clarity in this regard and a formal communication will help the early release of funds, said Abhishek Rastogi. Abhishek Rastogi जो है वो खेतान एंड कंपनी के पार्टनर है और इन्होंने ही मोहित मिनरल केस को प्रेजेंट किया था। In May, a bench of Justice D Y Chandrachud, Suryakanta and Vikram Nath dismissed the appeal by the central government against an earlier Gujarat High Court judgment that said that IGST on ocean freight is unconstitutional. Gujarat High Court ने जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहा उसी बात को इन्होंने भी चंद्रचूड़ साहब की, जस्टिस चंद्रचूड़ की भी बेंच ने पुष्टि किया और उसे बर्खास्त कर दिया उस अपील को। In the ruling, the Supreme Court bench also said that union and state governments have simultaneous powers to legislate on GST, and the council must work in a harmonious manner to achieve a workable solution. Post that verdict, the center said it will take a legal opinion on the judgment. अब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उस निर्णय पे भी सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था उस पे लीगल ओपिनियन लेगी। अब यहाँ पे क्या था, जो ऑर्डर हाई कोर्ट में था, the Gujarat High Court on twenty ninth July directed the Central Board of Indirect Taxes CBIC को कहा था कि IGST जो ocean freight पे पेड हो चुका है उसको सिक्स वीक्स के अंदर विद इंटरेस्ट आप इसे रिटर्न कर दीजिए। लेकिन ये करने के बदला गवर्नमेंट की टीम ने क्या की, सीजी ने क्या किया, उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको सीजी के अपील को निगलेक्ट कर दिया। यानी कि अब टोटली बात यहाँ सीधा ये है कि अब आने वाली मीटिंग में ये प्रपोजल पास होना है और इंपोर्टर के लिए गुड न्यूज़ है। तो चलिए इस वीडियो को मैं खत्म करता हूं और उम्मीद करता हूं कि अगली मीटिंग में ये प्रपोजल आ जाए और हमारे इंपोर्टर्स को बेनिफिट मिले। Thank you, bye bye.